गैस महेंगी हो गई? हला नहीं करना, बिलकुल, बिलकुल चुप, बहुत उचक रहे थे ना हिंडनबर्ण की रिपोर्ट पर, मालिक को नुकसान होगा तो क्या समझे थे, चोकिदार तुमको छोड़ देंगे, बेटा वसूली तो तुम से ही होगी, एलाइसी हो या बैंक, प फिर बचाओ ना मालिक को, तुम भी दो गाली हिंडनबर्ग को, अरे जाके देखो, टीवी में कैसे पाकिस्तान में हाहकार मचा हुआ है? यहां कुछ भी महेंगा नहीं हुआ, बलकि सस्ता हो गया है, आपको यकीन ना हो, तो महराष्ट के उन किसानों से पूछ लो, जो प्याज उगाते हैं, या फिर यूपी के आलू उगाने वाले किसानों, या एमपी के धान उगाने वाले किसानों से पूछ लो, पता है, महर दूरो आदी में जो 30,000 रुपए खर्च करने के बाद जो प्याज हुआ वो सिर्फ 2 रुपए किलो विका और सारा खर्च काटने के बाद निकालने के बाद साथ क्विंटल प्याज के लिए किसान को मिला सिर्फ एक रुपए उधर यूपी के किसानों ने बताया कि आलू का भी यही हाल है वो कहते हैं कि बजट में ये सवलियत वो केवल निवेस की बात करते हैं कितने लाक कडोर जो है वो निवेस किया गया ये किया गया तो भाई या पडोस वाले को दे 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 दूद उसको ऐसा ना कि नाली में डाल दे तो यह किसान के पास आलू का जैदा प्रोडेक्शन इंसाल हुआ किसी कारण बस कि रोग नहीं लगा या मतलब कुछ राई गेहूं की फसल जानवर वज़े से गेहूं की फसल नहीं बोही ग लिए गया किसमें जानवर नहीं नुकसान करेंगे यह सब मिला करके तो इसका दाई तो यह है कि मालिक इस आलू को कहीं थोड़ा बहूत इधर उधर विदेसों में विजवा दे तो किसानों की आत्मा किसान्द के लिए भले न उसको वाउ मिले पर यह कि हाँ एक लाक टन आलू बार गया है तो सायत कुछ रात मिल जाए लेकिन अगर इन फसलों को सुरक्षित स्टोर करने की सुविदा इन किसानों को मिल जाती तो आफसीजन में यही लोग 50-60 रुपए किलो आलू प्याज बेचने लगेंगे और इसी लिए सरकार कोल्ड स्टोरेज और वियर हा पौने पौने दाम में दोस्त लोग उसको खरीद कर रिश्टोर कर लें और बजार में कमी होने के बाद आप से मनमाना दाम वसूल कर सके अब आपके पास स्टोरेज की सुविधा नहीं है और उनके पास है तो भाई यह सब अपनी अपनी किसमत की बात है आप उनकी मेहनत स से ऐसा चवकिदार रखा जो उनका बाल भी बांका नहीं होने देगा भले ही आर्थिक इस्किती खराब होने के चलते आर बी आई लगातार बैंकों से पैसे निकालने पर पाबंदी लगाने को मजबूर हो जाए लेकिन आप तो बस पाकिस्तान की तबाही देखकर खुश ह और टीवी वालों को धन्यवाद दीजिए जो यहां की महेंगाई पर रिपोर्ट नहीं बनाते वरना आपका बीपी बढ़ जाता फिर दवाई का खर्चा अलग से आप तो बस ये देखकर मुस्कराओ कि पाकिस्तानियों के घर में रोटी बनाने के लिए आटा नहीं है क्य अब ये देखो की पाकिस्तानी सरकार के पास अपने कर्मचारीों को पगार देने के लिए पैसे नहीं है अब हमारी सरकार पर ये नौबत आई नहीं सकती क्योंकि यहां तो नोकरी ही सरकारी नहीं है और जो थी वो दोस्तों के ह numerous कर दी अब जाओ मांगो उनी से नोकरी भी फ़सल भी वही खरी देंगे, जमीन भी उनकी ओगी, घर भी वही देंगे, राशन भी उनसे लेना पड़ेगा, क्योंकि सरकार अब कार्ड धारकों को अनाच के बजाए, पैसे देगी, ताकि आप सरकारी कंट्रोल वाली राशन दुकान के बजाए, उनकी दमा दुकान से उनकी दुकान से सवान खरीच सको और जब राशनकार धारकों को पैसे ही नहीं देंगे तो सरकारी उचित मुल्ले वाली दुकान भी बंद हो जाएगी उसकी क्या जरूरत मतलब यह कि फिर सरकार किसानों से MSP पर फसल क्यों खरीदेगी भाई वो जन्जट भी खतम तो आपको मजबूरन मित्रों की नीजी दुकानों से खरीदना पड़ेगा तो साहाब धीरे धीरे सभी वस्तुमें सेवाएं मित्रों के कंट्रोल में होंगी और इस तरह आप भी उनके कंट्रोल में होंगे अब जब चाहे तब वो यूजर्स डेवलप्मेंट फीस यानि की यूडी एफ दस गुना वो बढ़ा लेंगे वैसे पिछले कुछ वर्सों से मार्च की पहली तारीख इसी तरह महंगाई लेकर आ रही है इसके बाद बजट वाली महंगाई वो अलग आज दो मार्च है और आज का दिन इसलिए यहां वो लेकनी है क्योंकि आज ही के दिन 1807 में अमेरिकी कॉंग्रिस ने दास प्रथा को खत्म करने का कानून बनाया था ये तब की बात है अब अब तो किसी के दास होने या गुलाम बन जाने की हम को खबर ही नहीं होती पाकिस्तान शेलंका की खबरे देखते देखते पता ही नहीं चलता कि कब राजा राम से राम दास हो गए वैसे कई लोग तो ऐसी दास बन कर भी खुश है